Dear student, we have to discuss the implications of early understandings of inequality, science and technology for the development of sustainable society. जब हम सस्टेनेबल सोसाइटीज़ की बात करते हैं, उसके अंदर फ्रीडम है, सिक्योरिटी है, सॉलिडेरिटी है, बहुत से फैक्टर्स आते हैं। जब हम उसको अलाइन करते हैं इसी के साथ, तो हम जैसे हम बात कर रहे हैं कि हमारी अलाइनमेंट इसी से जब सस्टेनेबल सोसाइटी तक जाएगी, तो अब दो चीज़ें उसके अंदर इम्पॉर्टेंट फैक्टर आ गई। पहला इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये था जिसके अंदर हमने अभी बात की कि अगर हम उसके बिहेवियर डेवलपमेंट प्रोसेस में कॉल और फेल के तजाद को ख़त्म करेंगे, तो पहले नंबर पे तो ये डिफरेंस जब ख़त्म होगा तो उसका लर्निंग प्रोसेस शुरू होगा। दूसरे नंबर पे equality, fairness, respect for the differences. देखें जिस तरीके से अल्लाह सुबहाना ताला ने हमारी शक्लें मुख्तलिफ बनाई हैं, इसी तरह अल्लाह सुबहाना ताला ने हमारी सोच भी मुख्तलिफ बनाई है। मेरा सोचने का अंदाज़ और है, आपका सोचने का अंदाज़ और है। ये है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। अब हमारी डेवलपमेंट क्या है जो होनी चाहिए और जो नीड है सस्टेनेबल सोसाइटी की, वो ये है कि रिस्पेक्ट फॉर द डिफरेंस। अभी आप देखें ना, आप नाइन लिख दें, आप अपनी तरफ से पढ़ रहे होंगे तो वो नाइन होगा, मैं इधर से पढ़ाऊंगा तो सिक्स होगा। भाई हो सकता है कि जिस एंगल से मैं सोच रहा हूँ, जिस पर्सपेक्टिव में मैं सोच रहा हूँ, वो पर्सपेक्टिव से आप नहीं सोच रहे। उसके एक मैं एग्जांपल देना चाहूँगा। मैं टीचर हूँ, आप स्टूडेंट हैं। मैं टीचर के पर्सपेक्टिव में सोच रहा हूँ कि मुझे आपको क्या पढ़ाना है, कैसे पढ़ाना है, क्यों पढ़ाना है, उसके ऑब्जेक्टिव क्या है। आप स्टूडेंट हैं, आप स्टूडेंट के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं और आप कहते हैं जी मुझे इस चीज़ को कैसे तैयार करना है, मुझे पेपर कैसे अटैम्प्ट करना है, मुझे नंबर कैसे लेने हैं, मैंने मेरी आउटपुट, मेरे ग्रेड कैसे बनेंगे। अब देखें हमारे दो अलग अलग पर्सपेक्टिव हैं, ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है।
मैं आपको लर्निंग के लिए पढ़ा रहा हूँ, आप नंबरों के लिए पढ़ रहे हैं, हम में से गलत कोई भी नहीं है। लेकिन रिस्पेक्ट ये है कि मैं आपकी ओपिनियन की रिस्पेक्ट करूं और आप मेरे ओपिनियन की रिस्पेक्ट करें। तो ये जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, इसके अंदर हमें एक दूसरे की जो रिस्पेक्ट करनी है वो बुनियादी मकसद है, क्योंकि हमारा जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है वो बेस बनता है डिफरेंसेस की। देखें, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन मैं आम तौर पे अपने स्टूडेंट्स को, अपने बच्चों को ये कहा करता हूँ कि on the base of difference of opinion आप डिफरेंसेस मत डालें। ये इसकी इब्तदा हमने यहाँ पे करनी है, इक्वलिटी की इब्तदा हमने यहाँ पे करनी है, फेयरनेस की इब्तदा हमने यहाँ पे करनी है, और ये हमारे पास बेस बनेगी सस्टेनेबल सोसाइटी की तरफ ले जाने की। यहाँ पे उसने एक दो मिसालें हैं, यूनाइटेड किंगडम की है, यूनाइटेड स्टेट की है, वो डेवलप कंट्रीज़ हैं। हमारे बहुत सारे रिसर्चेज हैं, कुछ चीज़ें हैं जिनके अंदर जो है ना ये बात साबित होती है कि वो डेवलप कंट्री जो है वो डेवलपिंग कंट्री के साथ इनइक्वलिटीज़ को सामने ना रखते हुए बराबरी की बात पे चलते हैं। और अगर हमें इंटरनेशनल फिनोमेना समझ आ जाए और हमें ये इनइक्वलिटी समझ आ जाए तो हमारे लिए ये समझना आसान हो जाएगा कि हमारे डिफरेंसेस एग्जिस्ट करना कोई बड़ी बात नहीं, डिफरेंस हो सकता है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, लेकिन उसकी बेस पे डिफरेंसेस डालना ये गलत बात है। इसके लिए हमें चाहिए कि अगर आज हम यंग लर्नर जो हैं इनको अंडरस्टैंड करवा दें इक्वलिटी के बारे में, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के बारे में, तो फ्यूचर के अंदर जो हमारी सस्टेनेबल सोसाइटी होगी उसमें ये तमाम चीज़ें जो हैं ये एड्रेस हो चुकी होंगी।